तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में, इसका नाम है SOCIONOMICS a complete guide for quality education. तो बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं 5 इंपॉर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म्स को डिस्कस करने जा रहा हूँ। और बच्चों, मुझे पूरा विश्वास है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे से 5 इंपॉर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म्स को अंडरस्टैंड कर पाएंगे और ये सभी पार्लियामेंट्री टर्म्स कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे और साथ में आपके नॉलेज को बूस्ट करने में भी यह 5 इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म्स बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आइए बच्चों, बिना टाइम के वेस्ट किए हुए हम लोग पहला पार्लियामेंट्री टर्म को पढ़ें। तो पहला पार्लियामेंट्री टर्म है क्वेश्चन our. तो बच्चों, आपको यह पता होना चाहिए कि लोकसभा या राज्यसभा का जो पहला आवर होता है सिटिंग का, उसे क्वेश्चन our कहा जाता है। और क्वेश्चन our generally होता है 11 ए एम से लेकर के 12 पी एम तक। क्वेश्चन our में जो भी लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर होते हैं वो मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछने का काम करते हैं। और क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो 3 टाइप्स के होते हैं। एक होता है स्टार्ड क्वेश्चन, दूसरा होता है अनस्टार्ड क्वेश्चन और आगे होते हैं शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन। तो बच्चों, आइए वन बाय वन हम लोग सभी तरीके के क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो पहला स्टेयर्ड क्वेश्चन। तो स्टेयर्ड क्वेश्चन हम उस क्वेश्चन को कहते हैं जिसमें आंसर मिनिस्टर के द्वारा जो है वो ओरली दिए जाते हैं। और स्टेट क्वेश्चन में एडिशनल क्वेश्चन भी लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर के द्वारा मिनिस्टर से पूछा जा सकता है। दूसरा टाइप है क्वेश्चन का अनस्टेड क्वेश्चन। तो अनस्टेड क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन को कहा जाता है जिसका आंसर मिनिस्टर के द्वारा रिटर्न फॉर्म में दिया जाता है लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर को। और बच्चों, अनस्टेड क्वेश्चन में हम एडिशनल क्वेश्चन मिनिस्टर से नहीं पूछ सकते। अगला जो क्वेश्चन का टाइप है उसे कहते हैं शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन। तो शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन उस क्वेश्चन को कहते हैं जिसका आंसर मिनिस्टर के द्वारा दिया जाता है within a period of 14 days. तो बच्चों, एमपी जो है वो मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछता है और 14 डेज के अंदर उस क्वेश्चन का आंसर देना पड़ता है और मिनिस्टर को, किससे, एमपी को। और ये जो शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन होते हैं इसके आंसर भी ओरली मिनिस्टर के द्वारा दिए जाते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला पार्लियामेंट्री टर्म। तो अगला पार्लियामेंट्री टर्म है विप। विप एक डायरेक्टिव को कहते हैं जो इशू किया जाता है पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा अपने सभी मेंबर्स को। विप के मदद से पॉलिटिकल पार्टी डिसिप्लिन को मेंटेन करता है और साथ में व्हिप के मदद से वोटिंग जैसी स्थिति में सभी पार्टी के मेंबर को प्रेजेंट रहने के लिए कहा जाता है। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि व्हिप एक इंस्ट्रक्शन है जो कि इशू किया जाता है पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स को, और व्हिप जो है वो लीडर्स के द्वारा डिसाइड किया जाता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में। चलिए अब अगला जो इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म है उसका नाम है हंग पार्लियामेंट। तो आइए हम लोग देखते हैं हंग पार्लियामेंट क्या होता है। तो हंग पार्लियामेंट हम उस कंडीशन में कहते हैं जब कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन के बाद मेजॉरिटी नंबर ऑफ सीट्स नहीं प्राप्त कर पाता है गवर्नमेंट को बनाने के लिए, तो उस कंडीशन को हम लोग कहते हैं हंग पार्लियामेंट। हंग पार्लियामेंट को रिमूव करने के लिए कोalition गवर्नमेंट का फॉर्मेशन किया जाता है और कोalition गवर्नमेंट हम उस गवर्नमेंट को कहते हैं जिसमें टू या more than two political party join करते हैं गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए। आइए हम लोग देखते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म्स। तो अगला इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म है कोरम। कोरम को ईजिली हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि ये मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स है जो होने चाहिए लोकसभा या राज्यसभा के सिटिंग को कंडक्ट करने के लिए, इसे ही हम लोग कोरम कहते हैं। तो बच्चों कोरम को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं minimum number members to be present in parliament to carry out its business. Quorum बच्चों होता है one tenth of the total strength of the Lok Sabha और राज्यसभा। तो याद रखिएगा लोकसभा या राज्यसभा का जो स्ट्रेंथ है उसका कम से कम वन टेंथ मेंबर्स लोकसभा या राज्यसभा में प्रेजेंट होने चाहिए, तभी जाकर के लोकसभा या राज्यसभा अपने सिटिंग को प्रोसीड कर सकता है, नहीं तो सिटिंग को सस्पेंड कर दिया जाता है। तो quorum minimum number of members कहलाते हैं जो कि होने चाहिए किसी भी लोकसभा या राज्यसभा के सिटिंग को कैरी आउट करने के लिए। चलिए आगे हम लोग देखते हैं बच्चों नो कॉन्फिडेंस मोशन। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन एक तरीके का प्रपोजल है जो कि लाया जाता है लोकसभा में, और इस प्रपोजल के पास होने के बाद गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ता है। नो कॉन्फिडेंस मोशन को लाने के लिए कम से कम 50 लोकसभा के मेंबर्स का सपोर्ट चाहिए। तो बच्चों मुझे पूरा विश्वास है कि आज का पांचों पार्लियामेंट्री टर्म्स जो मैंने डिस्कस किया है वो सारा पार्लियामेंट्री टर्म्स आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों, यदि आप इसी तरीके के वीडियोस को SOCIONOMICS यूट्यूब चैनल के ऊपर देखना चाहते हैं तो please subscribe this channel and share this video as much as you can. Thank you very much to all of you.